दोस्तों, अच्छा खासा भारतीय जनता पार्टी 3 राज्यों में जीत के लिए तारीफ बटोर रही थी। बीजेपी की इस जीत की वजह उसकी रणनीति को बताया गया, उसकी जमीनी मजबूती को बताया गया, यहां तक कि प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे को भी इसकी बड़ी वजह बता दिया गया कि बहुत बड़ी वजह है, मोदी जी की वजह से चुनाव जीते हैं। लेकिन मोदी जी ने दिखा दिया कि इस जीत के काबिल बीजेपी है या नहीं। बीजेपी जीत गई, लेकिन प्रधानमंत्री के चेहरे पर ही जीती या किसी ट्रोलर के चेहरे पर? ये सवाल मोदी जी के एक ट्वीट के बाद उठ रहा है। दोस्तों, इस ट्वीट को देखने के बाद हर किसी की जुबान पर एक ही सवाल है कि प्रधानमंत्री मोदी जी का ट्वीट खुद मोदी जी या उनकी पीएमओ की टीम कर रही है या किसी 2 रुपल्ली ट्रोलर के हाथ में मोदी जी का अकाउंट पकड़ा दिया गया है। सवाल तो उठेंगे ना दोस्तों, जब देश के प्रधानमंत्री के ट्विटर अकाउंट से ट्रोल माफिक ट्वीट किया जाएगा और उसमें भर भर कर इमोजीज का इस्तेमाल किया जाएगा जैसे बच्चे व्हाट्सएप पर करते हैं। ये ट्वीट देखकर सब दंग रह गए दोस्तों, बेशक आप भी दंग रह जाएंगे। इस खबर में बताएंगे आपको कि आखिर पूरा मामला है क्या। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। 3 राज्य जीतने के बाद क्या हाथ बेलगाम हो गए हैं? क्या प्रधानमंत्री पद की गरिमा को साइडलाइन कर दिया गया है? दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री की भाषा क्या इतनी अमर्यादित हो सकती है कि ट्वीट देखकर अकाउंट को ही फर्जी बताया जाना शुरू हो जाए कि भाई फर्जी अकाउंट होगा, मोदी जी का रियल अकाउंट नहीं है? जिक्र इसलिए कर रही हूं दोस्तों क्योंकि यही हो रहा है। मोदी जी का ताजा ताजा ट्वीट आपकी स्क्रीन पर इस वक्त आपको दिखा रही हूं, जिसे पहली नजर देखने के बाद आप ये सवाल जरूर पूछेंगे कि क्या ये वाकई देश के प्रधानमंत्री का ही ट्वीट है? इस ट्वीट में मोदी जी कांग्रेस को लेकर लिखते हैं कि वो अपने अहंकार, झूठ, निराशावाद और अज्ञानता से खुश रहे, लेकिन कांग्रेस विभाजनकारी एजेंडे से, कांग्रेस के विभाजनकारी एजेंडे से सावधान रहे। 70 साल पुरानी आदत इतनी आसानी से जाती नहीं है। साथ ही लोगों की समझदारी ऐसी है कि उन्हें आगे कई और मंदी के लिए तैयार रहना होगा। इस ट्वीट को देखने के बाद दोस्तों हर कोई यही लिख रहा है कि हमने ये ट्वीट देखने के बाद 2 बार क्रॉस चेक किया कि मोदी जी का ही अकाउंट है या किसी और का अकाउंट है या किसी ट्रोलर को अकाउंट सौंप दिया है। मगर इस मामले में मोदी जी ने निराश नहीं किया, मोदी जी का ही अकाउंट है। अब आप देख लीजिए कि 2024 में प्रधानमंत्री मोदी जी शायद इससे भी बड़ा वाला डिजिटल युग लाने वाले हैं, जहां पर देश के प्रधानमंत्री अगर इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल 3 राज्यों को जीतने के बाद कर सकते हैं। फर्ज कीजिए 2024 का चुनाव बीजेपी जीत गई तो मतलब ये समझिए कि सारा IT cell का कार्यभार शायद प्रधानमंत्री मोदी संभाल लेंगे, इनका अकाउंट ही पूरा जो है वो किसी और ट्रोलर को नहीं देना पड़ेगा दोस्तों, बल्कि प्रधानमंत्री मोदी खुद इसके काबिल होंगे कि भाई वो ट्वीट के जरिए, इमोजीज के जरिए विपक्षी पार्टी का सामना करे, विपक्षी पार्टी को गरियाए। समझिए इस बात को दोस्तों कि कितना ज्यादा हैरान कर देने वाला है। हालांकि इसमें ज्यादा हैरानी नहीं होती है क्योंकि पहली दफा तो है नहीं जब प्रधानमंत्री इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। बाकायदा ये तो चलिए ट्वीट किया गया है, बाकायदा रैली में खड़े होकर, मंच पर खड़े होकर कई बार इसी तरीके की अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल किया गया है। आपको बंगाल विधानसभा का चुनाव तो भूला नहीं होगा, जहां प्रधानमंत्री मोदी मंच से खड़े होकर दीदी ओ दीदी कर रहे थे। इसके अलावा आपको वो भी बयान नहीं भूला होगा जहां पर प्रधानमंत्री मोदी एक बड़े दिग्गज नेता को मूर्खों का सरदार बता रहे थे। आपको प्रधानमंत्री जी के वो बयान भी नहीं भूले होंगे जो संसद में खड़े होकर उन्होंने कई बार दिया और उस पर बहुत ज्यादा उनकी आलोचना हुई, चाहे फिर वो रेणुका चौधरी को हो सकता है कि उनके लिए ही इस्तेमाल किया हो, क्योंकि उस वक्त रेणुका जो है वो कांग्रेस की नेत्री थी और संसद में एक वाकया हुआ था दोस्तों जब प्रधानमंत्री मोदी ने एक महिला की हंसी को शूर्पणखा की हंसी से, रामायण की शूर्पणखा की हंसी से जोड़ दिया था। तो अब आप सोचिए कि प्रधानमंत्री मोदी, हाँ, इनका जो ट्वीट है, इन्होंने जो ट्वीट किया है, इस पर बेशक यकीन कर पाना मुश्किल हो जाता है दोस्तों, क्योंकि लोगों ने शायद सोचा होगा, देश की जनता ने सोचा होगा कि कम से कम अब तो प्रधानमंत्री मोदी के व्यवहार में एक परिपक्वता नजर आएगी। ये कहते हैं कि राहुल गांधी पप्पू है, ये कहते हैं कि कांग्रेस में अभी परिपक्वता आना बाकी है, कांग्रेस को परिपक्व होना जरूरी है, राहुल गांधी को मैच्योर होना जरूरी है। लेकिन क्या इनके ट्वीट को देखने के बाद कोई ये कहेगा कि ये मैच्योरिटी है? अगर मैच्योरिटी लेवल इसी को कहते हैं तो फिर तो कोई मैच्योर ना हो तो ज्यादा बेहतर है, कम से कम राजनीति की मर्यादा को तो वो बनाए रखेगा। लेकिन प्रधानमंत्री हैं, मोदी जी हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अब देखिए, खुद ही देखिए आप कि शीतकालीन सत्र शुरू हुआ, शीतकालीन सत्र शुरू होने के कुछ घंटे पहले ही दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी आगे सामने माइक लगे हुए थे। हालांकि उसको आप एग्जैक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कह सकते क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछे जाते हैं। कांग्रेस पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में या दूसरी पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में या प्रधानमंत्री मोदी जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवालों से कहीं ना कहीं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दूर रहती है। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, माइक लगे हुए थे, प्रधानमंत्री मोदी जी को बयान देना था। 3 राज्यों में जीत के बाद प्रधानमंत्री मोदी सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर संसद के बाहर खड़े होकर विपक्ष को गरियाना जारी रखते हैं, मंद मंद स्वर में कांग्रेस को गरियाते हैं, कांग्रेस का मजाक बनाते हैं और उनके पीछे खड़े नेतागण जो कि दिग्गज नेताओं में से एक माने जाते हैं, कई नेतागण उनके पीछे जो खड़े रहते हैं, बड़े बड़े मंत्री होते हैं मोदी सरकार में, वो सबके सब मंद मंद मुस्कुरा रहे होते हैं। तो इसी से समझा जा सकता है कि प्रधानमंत्री मोदी को आखिर ट्रोलर क्यों कहा जा रहा है? उनके खुद के ट्विटर अकाउंट से अगर इस तरीके के ट्वीट किए जाए तो फिर जैसा मैंने कहा, उनको किसी IT cell के शख्स की जरूरत नहीं है। कोई भी IT cell का बंदा उनको नहीं चाहिए अपने ट्विटर अकाउंट को संभालने के लिए, वो अकेले ही काफी है। दोस्तों, इनको कायदे से ध्यान देना चाहिए उन राज्यों पर जहां पर आप बेशक जीते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री का दावेदार किसको बनाएंगे इस पर अभी भी संशय बरकरार है। दिल्ली से लेकर राज्यों तक इधर उधर नेताओं को घुमाया फिराया जा रहा है, लेकिन ये नहीं बताया जा रहा है कि किसको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। जबकि सारे के सारे नेतागण, सारे के सारे विधायकगण जो कि चुनाव जीत कर आए हैं, वो इसी नजर में और इसी तरीके से टकटकी लगाए बैठे हैं, लार टपक रही है उनकी कि मुख्यमंत्री आखिर किसको बनाया जाएगा। अब हो ये रहा है कि मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की लाडली बहन योजना को नकार दिया गया, क्योंकि तमाम विधायकों को ये दिखाना है कि प्रधानमंत्री मोदी जी की वजह से चुनाव जीते हैं, ना कि वर्तमान सीएम की वजह से चुनाव जीते हैं। तो शिवराज सिंह चौहान को किनारे किया जा रहा है। कैलाश विजयवर्गीय के बयान को ही आप सुन लीजिए। जब कैलाश विजयवर्गीय से मीडिया वालों ने सवाल किया कि भाई आप लाडली बहन योजना को मध्य प्रदेश में बीजेपी की जीत के पीछे का बड़ा कारण मानते हैं या नहीं, तो उनका कहना था कि लाडली बहन योजना क्या राजस्थान में थी, लाडली बहन योजना क्या छत्तीसगढ़ में थी, तो आप मध्य प्रदेश में लाडली बहन योजना के बूते बीजेपी की जीत को कैसे आंक सकते हैं? ये जो जीत है ये मोदी जी की जीत है, ये पूरी भारतीय जनता पार्टी की जीत है।
भाई लाडली बहना छत्तीसगढ़ में थी क्या? आप लोग कुछ दरबारी पत्रकार ये स्थापित करने में लगे हुए हैं, तो जरा उनको समझना चाहिए कि छत्तीसगढ़ में क्या थी, क्या नहीं थी, राजस्थान में थी क्या नहीं थी, और तीनों जगह क्या था, मोदी जी का नेतृत्व। गरीब कल्याण की योजना हो, और इसका पूरा श्रेय अगर किसी एक व्यक्ति को जाता है तो मोदी जी को जाता है, जिनके नेतृत्व में लोगों को विश्वास है। और मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में जो बड़ी जीत हमको मिली है उसका श्रेय मोदी जी का नेतृत्व, अमित शाह जी की रणनीति, नड्डा जी की संगठन क्षमता, इन तीनों को ही मैं देना चाहूँगा और तीनों को बधाई भी देता हूँ। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता मुख्यमंत्री होगा जिसको दिल्ली के बैठे हुए हमारे हाईकमान तय करें।
तो कहीं ना कहीं शिवराज सिंह चौहान की उपलब्धियों को नकार दिया गया। इसी से समझा जा सकता है कि मध्य प्रदेश में इस वक्त मुख्यमंत्री पद के लिए कितनी मारामारी चल रही है। केंद्रीय मंत्रियों को भी उतारा गया था, सांसदों को भी उतारा गया था। खबर यह भी है कि सांसदों से उनका संसद पद का इस्तीफा सांसद पद का इस्तीफा मांगा जाएगा और उसके बाद उनको विधायक पद सौंपा जाएगा दोस्तों, या कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। तो सोचिए कि सांसद जो बने उनको जब विधायकी जीत कर आए उनको विधायक बना दिया जाएगा दोस्तों, उनसे सांसद पद का इस्तीफा ले लिया जाए और उसके बाद भी उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी ना मिले तो कितना ज्यादा उनके साथ ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं अत्याचार होगा। तो इस बात को लेकर मारामारी मध्य प्रदेश में हो रही है। राजस्थान में ऐसे ही सीएम का चेहरा नहीं अभी तक पता चल पा रहा है। वसुंधरा राजे का नाम चल रहा है, वसुंधरा राजे के अलावा कोई और ऐसा है नहीं। अब जिस तरीके की खटपट चुनाव से पहले देखने को मिली थी उससे लगता तो नहीं है ऐसा कि प्रधानमंत्री मोदी जी चाहेंगे कि वसुंधरा राजे सीएम बने राजस्थान की। और अगर वो नहीं बनती है तो विकल्प दूसरा कौन सा है, किसी और को कैसे बनाएगी बीजेपी वहां का सीएम, ये एक बड़ा सवाल है। तो इस पर मोदी जी को ध्यान देना चाहिए। तीसरा, छत्तीसगढ़ जहां पर आपकी सरकार बनी है, छत्तीसगढ़ में आपने कोई सीएम का चेहरा जनता को दिखाया ही नहीं, बावजूद इसके अगर आपकी सीटें आई हैं तो ये तारीफ के काबिल है, लेकिन फिर भी सुई तो वहीं आकर अटक जाती है ना कि मुख्यमंत्री किसको बनाएंगे। तो तीन राज्य में मुख्यमंत्री के लिए मारामारी चल रही है और प्रधानमंत्री मोदी जी को फुर्सत नहीं मिल रही है कि ट्विटर पर कांग्रेस को गरियाया कैसे जाए और ट्रोल कैसे किया जाए। दो रुपये ट्रोल की माफिक ट्वीट कर रहे हैं। बताइए दोस्तों, इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।